नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आयुष विभाग की एक और नई भर्ती के बारे में। इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल तथा फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपका सपना है आयुष विभाग में काम करने का और यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। आज की इस भर्ती में दोस्तों आपको किसी भी प्रकार की फ़ीस का पेमेंट नहीं करना और इसमें दोस्तों सैलरी भी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। यदि आप चाहते हैं दोस्तों कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइस आगे बढ़ेंगे। जैसे बता दोस्तों आज हम बात करेंगे आयुष विभाग की नई भर्ती के बारे में। इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल तथा फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। आज की इस भर्ती में सैलरी की बात करें तो दोस्तों सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। आपका पे स्केल होगा चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। दोस्तों फीस की बात करें तो इस भर्ती में आपको किसी भी प्रकार की फ़ीस का पेमेंट नहीं करना। जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इसमें आपका एग्जामिनेशन के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। इसका डिटेल मैं आपको आगे जाके बताऊंगा दोस्तों, पैटर्न बताऊंगा। जहाँ तक अप्लाई मोड की बात है तो इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। दोस्तों डेट्स की बात करें तो आप इस भर्ती के लिए 16 मई से ही अप्लाई कर पाएंगे और इसकी लास्ट डेट है दोस्तों, क्लोजिंग डेट है 16 जून 2023। पोस्ट की बात करें तो इसमें दोस्तों भर्ती हो रही है होम्योपैथिक मेडिकल ऑफिसर की और इसके लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है बी एच एम एस या इसके बराबर की क्वालिफिकेशन। जहाँ तक इस भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इसमें आपका रिटन एग्जाम होगा। इसमें आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपके पास आएंगे। दो पेपर होंगे, प्रत्येक पेपर आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है। और इसका ड्यूरेशन होगा प्रत्येक पेपर का डेढ़ घंटा, ठीक है दोस्तों। इसमें किसी भी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। ज़्यादातर डिटेल्ड सिलेबस की बात है तो इसके लिए आपको अनेक्सर ए देखना पड़ेगा। नोटिफिकेशन से आप अनेक्सर ए से पूरा सिलेबस पढ़ सकते हैं, पूरा पैटर्न आपको मिल जाएगा। और दोस्तों इस भर्ती में जहाँ तक आयु सीमा की बात है, एज लिमिट की बात है, तो दोस्तों यदि आपकी एज अड़तीस साल तक है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। इसमें दोस्तों टोटल 105 वैकेंसी है।
और आपको मैं दोस्तों भर्ती की नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ, इसका लिंक दोस्तों मैंने दे रखा है। लोकेशन की बात करें तो आज की भर्ती का लोकेशन है उड़ीसा और ये भर्ती उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा कंडक्ट की जा रही है। तो गाइज ये था आज की भर्ती का शॉर्ट डिटेल। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों व जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.